Hello friends, welcome to Maahi biology classes. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे प्रेगनेंसी में जो white discharge होता है उसके रीज़न क्या हैं और कब वो आपके लिए हार्मफुल हो सकता है, आपके बच्चे के लिए हार्मफुल हो सकता है, वो बात करेंगे। तो देखिए, जो प्रेगनेंसी में जब हम होते हैं तो white discharge जो है वो एक बहुत ही कॉमन प्रॉब्लम है। अब देखिए, आपने उसको कैसे एग्जामिन करना है कि वो हार्मफुल है या एक नॉर्मल है। देखिए, जो नॉर्मल white discharge होता है उसका कलर वाइट होता है और उसमें किसी तरह की कोई स्मेल नहीं होती, किसी भी तरह की कोई स्मेल नहीं होती। होने का कारण ये है, यहाँ पर बहुत सारे हार्मोनल चेंज हो रहे होते हैं, आपके यूट्रस में भी चेंज हो रहे होते हैं, कई बार infection, bacterial infection, fungus infection हो जाता है। तो होने के बहुत सारे रीज़न हैं। लेकिन अगर देखिए आपने उसको कैसे एग्जामिन करना है, तो देखिए जब आपके white discharge जो है उसका जो है कलर चेंज हो जाए, जैसे येलोइश कलर हो जाए या फिर रेडिश कलर हो जाए, जो आपको लगे कि थोड़ा रेड टाइप का है, ब्राउन टाइप का है, वाइट है, नॉर्मल फ्रिक्वेंसी में हो रहा है, कोई दिक्कत नहीं है, नॉर्मल है। कभी-कभी ज़्यादा भी होता है, वो भी नॉर्मल है, बहुत कॉमन प्रॉब्लम है। लेकिन अगर उसकी थोड़ा सा भी उसमें जो चेंजेस हैं, उसके कलर में चेंज आता है, आपको स्मेल फील हो रही है कि स्मेल आ रही है, स्मेल भी काफ़ी बार बहुत कॉमन होती है, क्योंकि क्या होता है फंगल या बैक्टीरियल इन्फेक्शन वहाँ हो जाता है, तो उसको हम कैसे ट्रीट कर सकते हैं। देखिए, फर्स्ट थिंग, आपने अगर नॉर्मल देखना है कि आप कैसे उसको घरेलू उपाय से ठीक करें, तो देखिए आपने कोई मेडिसिन नहीं लेनी है, किसी भी तरह की कोई मेडिसिन नहीं लेनी है इसके लिए, क्योंकि ये बहुत कॉमन है। आपने क्या करना है, जो गोला होता है, जो ड्राई ड्राई फ्रूट्स में जो गोला होता है, जिसको हम हमारे खाने में यूज़ करते हैं पिसा हुआ या फिर साबुत, जो ऐसे ही एज इट इज़ यूज़ करते हैं उसके ओरिजिनल फॉर्म में। मैं नारियल की बात नहीं कर रही हूँ, मैं गोले की बात कर रही हूँ, जो सूखा गोला हम अपने ड्राई फ्रूट्स में यूज़ करते हैं, उसके साथ मिश्री मिलाकर खाना है। ये घरेलू उपाय है, इससे आपको बहुत फ़ायदा मिलेगा। अगर किसी तरह का कोई इन्फेक्शन होगा या ज़्यादा जा रहा होगा, आपको ये प्रॉब्लम ज़्यादा हो रही होगी, तो उसमें आपको कमी दिखाई देगी। उसके बाद भी अगर आपको ऐसा लगता है कि बहुत ज़्यादा हो रहा है, उसकी कलर भी में भी चेंज है और उसमें स्मेल सी भी आ रही है, तो आपने अपने डॉक्टर से तुरंत मिलना है। वो आपको बहुत सारे वॉशेस होते हैं, अगर मेडिसिन भी नहीं देंगे तो वो आपको वॉशेस होते हैं बहुत सारे, जैसे वी वॉश, इंटी वॉश, ऐसे सारे वॉश मार्केट में अवेलेबल हैं, ये आपको यूज़ करने हैं। इससे आपको स्मेल से भी छुटकारा मिल जाएगा, साथ साथ जो है आपको जो white discharge अगर इन्फेक्शन की वजह से होगा उससे भी छुटकारा मिल जाएगा और वो आपके बच्चे को हार्म नहीं पहुंचाएगा, क्योंकि कई बार जो इन्फेक्शन होता है वो आपके वेजाइना से आपके यूट्रस में पहुंच के आपके बच्चे को इफेक्ट करता है। तो बैक्टीरियल और फंगस इन्फेक्शन को हमने ऐसे एग्जामिन करना है। white discharge आपका नॉर्मल है या एबनॉर्मल है, ये भी आपने ऐसे एग्जामिन करना है और अपने डॉक्टर से मिलना है। उसको तुरंत से एग्जामिन करके जल्दी से अपने डॉक्टर से मिलके उसको ट्रीट करना है, वो जब जब तक कि वो आपके बच्चों को बच्चे को हार्मफुल हार्म ना पहुंचाए।
उससे पहले पहले आपने इसको देखना है। प्रेगनेंसी से जुड़ी बहुत सारी लेटेस्ट वीडियो के लिए, आपने बहुत सारी इन्फॉर्मेशन के लिए, कंसीव करने के लिए हमारे चैनल को लाइक करना है, सब्सक्राइब करना है, वीडियो को दूसरों के साथ शेयर करना है। Thanks for watching this video. मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बने रहिए चैनल के साथ। Thank you.